हमारे साथ लखनऊ में एमएसएमई कॉन्क्लेव में मौजूद हैं Vikas Khanna जी, जो चेयरमैन हैं Indian Industries Association Lucknow chapter के। सर, स्वागत है आपका सबसे पहले तो जागरण बदलाव में।
नमस्कार जी मैम।
आ, सर, मेरा पहला सवाल तो ये होगा कि जो टीयर टू टीयर थ्री शहर हैं उनमें एमएसएमई और एसएमई की ग्रोथ को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, इसमें एमएसएमई की ग्रोथ हर तरफ चल रही है और सरकार की तरफ से बहुत सारी स्कीम्स इस समय एमएसएमई के लिए दी जा रही हैं। हर तरफ, मतलब आप मार्केटिंग में देख लीजिए, लोन्स में देख लीजिए और अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए भी उन लोगों को बहुत प्रोत्साहन दिया जा रहा है। तो हर तरफ आजकल एमएसएमई की लहर आ रही है।
जो ओडीओपी की पहल है सरकार की, वो कैसे छोटे कारोबारियों को अब फायदा दे रही है?
देखिए, ओडीओपी एक just like a crystal cluster working करता है कि जैसे एक शहर में मान लीजिए लखनऊ है, यहाँ पर चिकन का है, तो यहाँ पर चिकन के धागे, कपड़ा, हर चीज़ को मुहैया कराने के लिए बड़ी-बड़ी कंपनियाँ और छोटे भी उद्यमी यहाँ पर उस चीज़ को डेवलप करने में लगे हुए हैं और एक हब बन रहा है। कोई भी ओडीओपी का आइटम है उसमें उनको बहुत मदद मिलती है उसको, और वहीं से मार्केटिंग का भी बहुत अच्छे गवर्नमेंट के प्लान्स बन रहे हैं।
सर, इसके साथ ही जैसे आत्मनिर्भर भारत का सपना है पीएम मोदी जी का, तो आपको क्या लगता है एसएमई उसमें कितना योगदान दे रही है और एसएमई उसमें कितना अहम रोल प्ले करती है?
आत्मनिर्भर भारत जैसा प्रधानमंत्री जी का सपना है वो एमएसएमई से ही पूरा होगा, क्योंकि कोई भी बड़ी कंपनी है, आप समझ लीजिए कोई गाड़ी है, कार है, तो उसको बनाने के लिए उसके जो भी पार्ट्स होते हैं सब एमएसएमई उनकी जो एंसिलरी होती हैं वो सब बनाकर कंपनी को देती है, कंपनी खाली असेंबल करती है। तो बड़ी कंपनी के साथ एक बड़ी कंपनी होगी तो उसके साथ हजारों छोटी एमएसएमई कंपनियां लगी होंगी जो उसको चलाएंगी। आज की तारीख में बड़ी कंपनी को छोटी कंपनी भी चाहिए और छोटी कंपनी को बड़ी कंपनी भी चाहिए।
जी सर, और सर इसके अलावा मैं एक सवाल आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस है वो कैसे एमएसएमईज की हेल्प कर रहा है और अब पहले से कितना बदलाव देखा गया है?
देखिए, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सबसे बड़ी चीज़ होती है जीएसटी। जीएसटी में पहले सारे पेपर्स सबमिट करने पड़ते थे, हर महीने एक बहुत ज़्यादा उसमें एक आदमी लगा रहता था पेपर वर्क करने में। तो आज की तारीख में हर चीज़ ऑनलाइन हो रही है। अब आज एक अगस्त से जैसे पाँच करोड़ तक का ई वे ई इनवाइस हो गई है, तो ये सब चीज़ें सब सरलीकरण की तरफ बढ़ रही हैं। कुछ दिक्कतें आ रही हैं अभी भी, लेकिन उसको ऊपर भी गवर्नमेंट बहुत तेज़ी से काम कर रही है और अच्छा उसका रिजल्ट एमएसएमई को मिलेगा।
तो सर, अगर मैं स्पेशली लखनऊ की बात करूं तो यहाँ पर, यहाँ पर तो योगी जी भी रहते हैं, योगी जी अपना दरबार भी लगाते हैं। यहाँ पर आपने पिछले पाँच सालों में कितना बदलाव देखा है बिजनेस को लेकर?
यहाँ पर क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ रही है, तो यहाँ पर लैंड बैंक की कमी है थोड़ी, और लैंड बैंक की कमी होने की वजह से यहाँ पर उद्यम इतने ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाए हैं बड़े स्केल में। लेकिन अब पहल चालू हो गई है, प्लेज स्कीम आ गई है गवर्नमेंट की, तो उससे बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ आगे लगने की चल रही है। और योगी जी हों, चाहे मोदी जी हों, चाहे अमित शाह जी हों, कोई भी एक ऑफिसर होता है वो चाहता है कि उद्योग बढ़ेगा, टैक्स रेवेन्यू आएगा, तभी और चीज़ें सरकार की जो मेट्रो स्टेशन है या हाईवेज़ हैं उसको डेवलप कर पाएंगे। लेकिन आज एक सबसे बड़ी जो दिक्कत आती है, ऊपर से फाइल चलती है और उद्यमी से पहले जो एक कड़ी है वो वहाँ रुक जाती है। तो सभी हम जो पदाधिकारी हैं या जो नेता लोग हैं वो अपनी तरफ से तो चीज़ों को बढ़ा देते हैं, लेकिन जो जहाँ नीचे रुक रही है उनकी, उस पर आज की तारीख में काम करने की बहुत सख्त ज़रूरत है कि जो एक ग्रुप है जिसके ऊपर फाइल रुक जाती है उस पर काम करना बहुत ज़रूरी है।
जी सर, बिल्कुल। सर, एक आखिरी सवाल कि हमारी जागरण की बदलाव की पहल को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, जागरण की जो पहल है बहुत अच्छी है, क्योंकि एक आम आवाज़ को सरकार तक पहुंचाना या ब्यूरोक्रेट्स तक पहुंचाना एक मीडिया ही कर सकता है। तो बहुत अच्छी तरीके से जागरण उस दोनों को एक ब्रिज का काम कर रहा है कि उनकी जो स्कीम्स होती हैं वो एक आम जनता तक पहुंचाना, और जो एक आम जनता की प्रॉब्लम्स हैं या जो उनकी सुझाव हैं वो सरकार तक पहुंचाने में जागरण का बहुत बड़ा योगदान रहता है।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय हमें देने के लिए।
Thank you ma'am.